Hello dear friends, welcome back to this discussion. मेरा नाम है सुनील चौधरी। मैं पढ़ाता हूँ digital marketing, S E O and spoken English. जी हाँ, और ये मैं कर रहा हूँ सन दो हज़ार चौदह से। तो मोटा मोटी मुझे हो चुके हैं अब तक लगभग साढ़े नौ साल। जी हाँ, मैं आज इस टॉपिक पर चर्चा करने वाला हूँ कि किस तरीके से मार्केट में सब लोग अपना अपना एजेंडा बना रहे हैं, और मैं भी शायद ये एजेंडा बना ही रहा हूँ, राइट, क्योंकि एजेंडा बनाना ही पड़ता है। बट आपको भी समझना चाहिए कि कौन सा एजेंडा ठीक है, गलत है, और सब कुछ चलता रहता है मार्केट में। ये मार्केट है, ये दुनिया है, यहाँ हर तरह की चीज़ होती आई है पहले से ही। तो आ, कुछ लोग कह रहे हैं कि डिजिटल मार्केटिंग सीखने के लिए आ, कोच को ज्वाइन करना चाहिए। कुछ लोग कहते हैं डिजिटल मार्केटिंग खुद से सीखनी चाहिए, और कुछ लोग कह रहे हैं मार्केट में बहुत सारे फेक गुरु हैं। कुछ लोग कुछ कह रहे हैं, कुछ लोग कुछ कह रहे हैं। जिसका जैसा एजेंडा है वो वैसी बात कर रहा है मार्केट में। तो आपको ये समझना पड़ेगा यार कि सही बोल कौन रहा है। अब ये सुनील की आप ये ऑडियो सुन रहे हो तो क्या सुनील सही बोल रहा है, ये भी समझना पड़ेगा आपको मार्केट में। और कोई बंदा दूसरा है वो कुछ और बोल रहा है, तीसरा कुछ और बोल रहा है, चौथा कुछ और बोल रहा है। मैं आपको यहाँ कुछ कुछ बेसिक चीज़ें कुछ बेसिक चीज़ें बताना चाहता हूँ। तो इन बेसिक चीज़ों को अगर आप समझेंगे, बेसिक्स अपने फंडामेंटल्स अगर आप क्लियर कर लेंगे तो लाइफ में कभी दिक्कत नहीं आएगी। तो बेसिक्स में पहला बेसिक ये है कि देखो भैया, ऐसा है कि खुद से सीखने वाली बात कर लेते हैं तो खुद से तो आदमी सीखता है, और मैं कहता हूँ सबसे बड़ी सीख खुद से ही सीखता है वो, राइट। अब वो कौन सी सीख होगी सबसे बड़ी, ये हमें नहीं पता, ना आपको खुद पता है। अब पता नहीं कौन सी सीख आपको सबसे बड़ी मिल जाए खुद से। तो खुद से आप ज़रूर सीखते हो। कहते हैं ना, ठोकर लगने से सीखता है, ठोकर लग जाती है तब सीखता है आदमी, दिक्कत में फंस जाता है तब सीखता है आदमी। तो कब सीखता है वो आपको समझना पड़ेगा। वो उसका कोई ऐसा कोई पैरामीटर या आइडिया नहीं दिया जा सकता कि खुद से आप कब सीखोगे। दूसरी चीज़, चाणक्य जो थे चंद्रगुप्त के गुरु थे, और उन्होंने कहा था कि अगर आप खुद से सीखना चाहोगे सारी चीज़ें, खुद से सीखना चाहोगे सारी चीज़ें, तो भैया आपको सात जन्म भी कम पड़ जाएंगे। इसलिए गुरु से सीखो। तो गुरु का पूरा अनुभव, और गुरु ने अपने गुरुओं से सीखा है वो सारा अनुभव, गुरु का पूरा अनुभव आपको बहुत कम समय में मिल जाता है। तो जो खुद से आप सीखने वाले भैया सौ साल में, वो गुरु की मदद से आप दो से तीन साल में सीख जाते हो, राइट। तो ये समझने वाली बात है। अगर आप चाह रहे हो कि भैया चमत्कार हो जाए, गुरु डाउनलोड कर दे आपके अंदर, तो वो तो नहीं होने वाला है, राइट। तो जो सौ साल में हो सकता है वो गुरु के साथ दो से तीन साल में हो सकता है, राइट। और जो पचास साल में हो सकता है गुरु के साथ डेढ़ साल में हो सकता है, और जो पच्चीस साल में हो सकता है वो छः महीने में और एक साल में हो सकता है, अगर गुरु के साथ हो आप। पहली बात। दूसरी बात, अगर गुरु के साथ हो और गुरु की बात नहीं मान रहे हो तो भी कोई बहुत ज़्यादा मतलब बहुत बहुत बड़ा बदलाव नहीं होने वाला है। आप गुरु के साथ हो तो गुरु को आपको सरेंडर करना पड़ेगा और गुरु की बात माननी पड़ेगी, गुरु की बात को आंख बंद करके फॉलो करना पड़ेगा। ज़्यादा अपने दिमाग लगाते रहोगे तो बात नहीं मानोगे, फॉलो नहीं करोगे, सिस्टम फॉलो नहीं करोगे, तो फिर क्या सफलता मिलेगी? कुछ भी सफलता मिलने वाली नहीं है। तो नंबर वन, खुद से सीखोगे, पता नहीं क्या सीखोगे, कब तक सीखोगे, कोई गारंटी नहीं है इस बात की। हो सकता है बहुत बढ़िया जल्दी सीख जाओ और हो सकता है कभी तक ना सीख पाओ। नंबर टू, गुरु के साथ सीखने से क्या होता है कि आपकी जो लर्निंग है बहुत जल्दी हो जाती है। सौ साल की लर्निंग दो ढाई साल में हो जाती है, ऐसा मेरा ऑब्जर्वेशन है जितना मैंने आज तक सीखा है। दूसरे गुरु होते हैं किताबें, किताबों से सीखिए। अब किताब और गुरु दोनों ही बहुत ज़्यादा फ़ायदा देते हैं, बट तब देते हैं जब आप उनको फॉलो करते हैं, राइट। अब बात आती है अगली कि मार्केट में बहुत सारे फेक गुरु हैं। तो भैया फेक गुरु आ, मतलब हैं, थे और रहेंगे, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आ, या फिर ऐसे समझ लो कि अच्छी क्वालिटी का गुरु और लो क्वालिटी का गुरु। गुरु कभी फेक नहीं होता, गुरु गुरु होता है। अगर गुरु आपको पढ़ा रहा है, कुछ समझा रहा है, तो गुरु गुरु है। तो सबसे बड़ी बात तो यह है कि गुरु का सम्मान करना ज़रूरी है। आप किसी गुरु को बेइज्जत मत कीजिए, इंसल्ट मत कीजिए। अगर आप अपने जीवन में बहुत तरक्की करना चाहते हैं तो किसी भी गुरु की इंसल्ट मत कीजिए, किसी भी गुरु को कम मत देखिए, हमेशा गुरु को सम्मान कीजिए, ऊपर बिठाइए। और अगर आप किसी गुरु को सम्मान के साथ देखेंगे और इज्जत देंगे, रिस्पेक्ट देंगे, तो वो पूरी दुनिया में हो सकता है सबके लिए गलत हो, बट आपके लिए कभी भी गलत वो गुरु नहीं होने वाला है। आप समझ रहे हैं मेरी बात को? तो आप मेरी बात को समझिए, जो आपके दिमाग में विचार चल रहे हैं, जो थॉट्स चल रहे हैं, जैसा आप महसूस कर रहे हो, वही दुनिया में सही है। अगर आप मान लो कि भैया सुनील चौधरी बिल्कुल बेकार गुरु हैं, तो बिल्कुल बेकार गुरु हैं भाई, क्योंकि आपने मान लिया है। और अगर आप मान लो कि दुनिया के सबसे बढ़िया गुरु सुनील चौधरी गुरु हैं, तो सबसे बढ़िया सुनील चौधरी गुरु हैं। ये मानने के ऊपर है, राइट। ये पॉइंट है। सबसे बड़ी बात है, आप किसी गुरु को जानते हैं नहीं जानते हैं, सम्मान करना सीखिए, क्योंकि अगर आप एक गुरु का सम्मान नहीं करेंगे तो दूसरे गुरु का सम्मान भी शायद उतना नहीं कर पाएंगे आप। तो सम्मान जरूर कीजिए, अपने पिता का सम्मान कीजिए, पूरी दुनिया के पिता का सम्मान कीजिए, अपने गुरु का सम्मान कीजिए, पूरी दुनिया के गुरुओं का सम्मान कीजिए, राइट। अब बात आती है कौन से गुरु को ज्वाइन करें। तो भैया ऐसा है, गुरु बनाने से पहले प्रॉपर रिसर्च कर लो कि कौन सा गुरु कैसा गुरु है, कैसा नहीं है, किस गुरु को कितना एक्सपीरियंस है, कहाँ से उठ के आया है। और सबसे आसान तरीका यह है कि अगर उसके आप यूट्यूब चैनल को और फेसबुक प्रोफाइल को देखोगे तो उनकी हिस्ट्री दिख जाएगी आपको, सात आठ साल की, दस साल की हिस्ट्री दिख जाएगी, राइट। तो यूट्यूब चैनल जाके देख लो उनका कितना पुराना है, किस किस टॉपिक पर वीडियोस बनाई हैं। ऐसा तो नहीं है कि अभी अभी पैदा हुए हैं, सब स्क्रिप्टेड ही चल रहा है, ऐसे ही है। वैसे गुरु कितनी बार उपस्थित होता है आपके सामने रियल में, कहीं ऐसा तो नहीं वो सिर्फ फेसबुक ऐड पे दिखता रहता है और यूट्यूब पर उसकी वीडियो आती ही नहीं है, ऐसा तो नहीं है। फेसबुक पर उसका कोई वीडियो आता ही नहीं है, ऐसा तो नहीं है। तो फॉर एग्जांपल मेरे अगर आप वीडियो देखोगे ना तो दस साल पुराने वीडियो तक आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे, राइट। और मैंने कोई पैसे दे के सब्सक्राइबर नहीं बढ़ाए, तो मेरे सब्सक्राइबर महीने में पचास सौ बढ़ते हैं बस। तो जिन लोगों को मैं वाकई अच्छा लगता हूँ वो लोग मेरे साथ कनेक्ट कर पाते हैं, राइट। तो मैं तो भैया दिल से कह रहा हूँ आपसे कि मैं दस साल से एक्टिव हूँ, एस ई ओ डिजिटल मार्केटिंग कर रहा हूँ और मैंने कितने सारे लोगों को ट्रेनिंग दी है, उन्होंने अपनी एजेंसीज खोल दी हैं और अच्छा खासा लाखों रुपये महीना कमाते हैं वो लोग। और बहुत अच्छा चल रहा है उनका काम, और इतने सारे कोचेस की मैंने हेल्प किया है, वो लोग अपना बहुत बढ़िया से काम कर रहे हैं। तो मेरे साथ जब आप आते हो तो आपको डीप नॉलेज मिलती है सीखने को, बढ़िया से सीखने को मिलता है, समझने को मिलता है। बट हाँ, अगर आप शॉर्टकट के साथ आ रहे हो कि भाई शॉर्टकट कोई मिल जाए तो शॉर्टकट वाले चक्कर में ही आपको ना कोई फेक गुरु मिल जाता है, वही आपकी जेब काट लेता है। तो आपकी खुद की सोच है ना, अगर लालच वाली रहेगी, ग्रीड वाली रहेगी, तो कोई भी आपकी जेब काट लेगा, कोई भी आपको उल्लू बना देगा। आप फिर मत कहिएगा भाई हमारी जेब काट ली। तो आप सीखने के लिए तैयार रहिए, मेहनत करने के लिए तैयार रहिए, हार्डवर्क के लिए तैयार रहिए। और अगर एक दो कोच अगर आपको मिल भी जाते हैं ना ऊटपटांग, तो ठीक है यार, आप उनको छोड़िए, आगे बढ़िए। देखिए लाइफ में ना सब कुछ अच्छा नहीं होता है, कुछ कुछ गड़बड़ भी हो जाती है लाइफ में। तो कुछ कुछ गड़बड़ अगर हो रही है तो उनको माफ़ कीजिए, खुद को माफ़ कीजिए और आगे बढ़िए, क्योंकि आगे बढ़ना ही जीवन में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ये छोटा सा एक डिस्कशन था fake guru, fake digital marketing course, खुद से सीखें, गुरु से सीखें, इन सब चीज़ों के ऊपर मैंने अपने विचार आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। आ, पूरे वीडियो को दोबारा सुन सकते हो आप ऑडियो को, और मुझे ज़रूर बता सकते हो कमेंट करके कि आपको ये कैसा लगा और कौन सी बात सबसे अच्छी लगी और कौन सी बात बुरी लगी वो भी बता दो, और आपके क्या विचार हैं वो भी बता दो। ठीक है, फिर मिलता हूँ ऐसे ही किसी धुआंधार तांडव भरे पॉडकास्ट में आपसे।